हेलो बच्चों, क्या हाल चाल, सब ठीक ठाक? तो चलो देखते हैं अब answer key. हाँ जी हाँ, जो social science का जो एग्जाम हुआ है 16 फरवरी का, उसका क्वेश्चन देख लेते हैं कितना आपका सही गया, कितना सही गया, उसका आंसर देख लेते हैं, ठीक है ना। ये आपका है सेट कोड डी का, ये डी, ठीक है ना, सेट आपका डी का है, ठीक है ना। ये आपका जो सेकेंड sitting हुआ उसका ये क्वेश्चन आंसर मैं दे रहा हूँ आपको, ठीक है ना, कि कितना आपका 80 में कितना आपने राइट मारा, एक बार मिला लीजिए, ठीक है ना। ये 100% आपका राइट होगी, ठीक है ना, ये आपका 100% राइट होगी, ठीक है। तो चलो मिलाते हैं कि कितना आपका सही गया, कितना आपका गलत गया, ठीक है ना। तो देखो आपका पहला क्वेश्चन क्या कहता है, ठीक है ना, देख लीजिए। आपका पहला क्वेश्चन इसमें क्या रखा है कि किस आयोग, कहता है ना, किस आयोग कमेटी ने सतत पोषणीय विकास की अवधारणा प्रस्तुत की है। तो बच्चों इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो साइमन आयोग। साइमन आयोग ने ही विकास अवधारणा की प्रस्तुत किया था अवधारणा, ठीक है ना। चलिए आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर 2 में। देखिए क्वेश्चन नंबर 2 में कहता है कि निम्नलिखित में पुरानी जलोढ़ मिट्टी कौन सी है। तो पुरानी जलोढ़ मिट्टी बंगाल को कहा जाता है जी। तो आपका यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा बच्चों B, B is the right हो जाएगा, ठीक है ना। फटाफट आप मिला लीजिए कि आपका कितने सही गए कितने गलत गए social science में, जो 16 फरवरी को जो आपका एग्जाम हुआ था Bihar board में, ठीक है ना। चलिए देखते हैं अगला देखते हैं, ठीक है ना। 3 में आपका क्या कहता है क्वेश्चन 3 कहता है कि प्रथम राष्ट्रीय जल नीति कब लागू हुई। तो जो प्रथम राष्ट्रीय जल नीति जो लागू हुई वो सितंबर को हुई थी, ठीक है ना, सितंबर 1987 आपका राइट हो जाएगा बच्चों, यानी कि option number C the right. अगर आप सी मारे हैं तो आपको नंबर 100% ये मिलेगा, ठीक है ना। चलिए आगे देखते हैं चौथा में क्या कहता है। चौथा में आपका क्या रखा है कि जिस जिम कॉर्बेट राष्ट्रीय, राष्ट्रीय, राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है। जिम कॉर्बेट राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है। तो बच्चों इसका राइट आंसर हो जाएगा उत्तराखंड हो जाएगा, यानी option number A the right हो जाएगा, ठीक है। चलिए आगे देखते जाओ। आगे आपको क्या रखा है 5 में कि भारत का सबसे छोटा जैव मंडल रिजर्व कहाँ कौन सा है। भारत का सबसे छोटा जैव मंडल रिजर्व कहाँ कौन सा है। तो बच्चों इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो option number D is the right हो जाएगा, ठीक है ना, डिब्रू सैखोवा। ये 100% आपका राइट है, यही आपका राइट हो जाएगा बच्चों। अगर आप डी मारे तो आपको नंबर मिलेगा, वरना नहीं मिल पाएगा। चलिए आगे आपका कहता है यहाँ पर 6 में कि क्वाइनाइन का उपयोग होता है। क्वाइनाइन का उपयोग किस चीज़ में किया जाता है। तो बच्चों यहाँ पर बहुत सारे कैंसर मारा होगा, लेकिन कैंसर तो टेक्स्ट में होता है ना, ये नहीं हो सकता। मलेरिया आपका राइट हो जाएगा बच्चों, ए इज द राइट. सारे बच्चे ए मारेंगे, यहाँ पर देख लीजिएगा सारे ए मिलावेंगे। आगे देखो सात का, सात का क्या रखा है कि भारत में कितने सार्वजनिक, ठीक है ना, क्षेत्र को तेल परिष्करण केंद्र का कार्य कर रहे हैं। तो वो आपका ऑप्शन डी राइट हो जाएगा, 23 आपका राइट हो जाएगा, ठीक है ना, option number D is the right. बच्चे डी मारिएगा, आपको डी मिलाने की जरूरत पड़ेगी। चलिए आगे आओ, अगर आप सही मार रहे हैं तो आपको नंबर मिलेगा 100%। मिला लो, देखो कितना आपने सही मारे, जितने कितने गलत मारे। 8 में कहता है कि भारत के प्रथम जल विद्युत संयंत्र की स्थापना कहाँ की गई।
तो बच्चों अठारह में की गई थी, याद रखना, भारत में, लेकिन वो दार्जिलिंग में की गई थी। Option number D is the right हो जाएगा बच्चों, डी सारे मारेंगे, ठीक ना। चलिए आगे देखिएगा, आगे आपका क्या रखा है, भारत में रेलवे और टेलीग्राम लाइन का शुरुआत किस शासनकाल में हुई थी? तो बच्चों आपका जो राइट आंसर हो जाएगा option number B is the right हो जाएगा, लॉर्ड डलहौजी के समय, ठीक ना। लॉर्ड डलहौजी के शासनकाल में ही भारत में रेलवे और टेलीग्राम लाइन का शुरुआत हुआ था। Option number B the right हो जाएगा बच्चों। आगे देखो, आगे आपका क्या रखा है दस में कि महात्मा गांधी के राजनीतिक गुरु कौन थे? तो गोपाल कृष्ण गोखले। आपका option D sorry C right हो जाएगा बच्चों, सी, सारे बच्चे सी मिलाइएगा, अगर आपका सही सी मारे तो आपका राइट हो जाएगा, ठीक है ना। चलिए आगे देखिए, कहता है ना कि चौरा चौरी हत्याकांड के बाद किस आंदोलन की स्थगित कर दिया गया? तो बच्चों राइट आंसर हो जाएगा ए, असहयोग आंदोलन। ग्यारह का सारे बच्चे ए को मार के आए तो सही जाएगा आपका। चलिए आगे देखते हैं, आगे आपका कहता है ना कि लाल कुर्ती नामक संगठन किसने किया? तो देखिए लाल कुर्ती नामक संगठन जो किया था वो खान अब्दुल गफर खान ने किया था, यानी कि option number B the right हो जाएगा बच्चों, याद रखिएगा। चलिए आगे, और लखनऊ समझौता कब हुआ था? तो 1916, लखनऊ समझौता 1916 को हुआ था। सारे बच्चे ए राइट मारे होंगे तो ठीक है, वरना गलत हो जाएगा आपका। आगे देखिए, आगे आपका कहता है कि इंडियन स्टेटूटरी कमीशन के अध्यक्ष कौन थे जी? तो इंडियन स्टेटूटरी कमीशन के जो अध्यक्ष थे वो जॉन साइमन थे। सारे बच्चे डी मारे होंगे तो आपको सही जाएगा, option number D is the right हो जाएगा, हंड्रेड परसेंट आपका डी इज द राइट हो जाएगा बच्चों, ठीक ना। चलिए आगे आप पंद्रह में देख लो, पंद्रह में कहता है कि स्वेज नहर को कब खोला गया? स्वरे स्वेज नहर को कब खोला गया? तो बच्चों इसकी जो राइट आंसर हो जाएगी option number B the right हो जाएगा, अट्ठारह सौ, ठीक है ना, उनहत्तर ईस्वी में खोला गया था, ठीक है ना। आपका option number B the right हो जाएगा बच्चों, याद रखिएगा। चलिए आगे आओ, आगे आपका क्या रखा है कि भारत में प्रथम सूती, भारत में प्रथम सूती वस्त्र उद्योग कहाँ स्थापित किया गया है? तो आपका राइट आंसर हो जाएगा कोलकाता में किया गया था। कब किया गया था? अट्ठारह सौ अट्ठारह ईस्वी में किया गया था, इसको याद रखिएगा, ठीक ना। भारत में प्रथम सूती वस्त्र उद्योग कहाँ स्थापित की गई थी? तो कोलकाता आपका राइट हो जाएगा बच्चों। अगर आप सी मारोगे तो आपको नंबर पक्का मिलेगा। चलिए आगे अब, आगे आपका क्या रखा है कि कैगा परमाणु विद्युत गृह किस राज्य में स्थित है? तो आपका जो राइट आंसर हो जाएगा बच्चों वो बताइए क्या हो जाएगा? कर्नाटक आपका राइट आंसर हो जाएगा, option number B the right. Tamil Nadu बहुत बड़े बच्चे मारे होंगे तो गलत मारे होंगे, ठीक है ना। उत्तर प्रदेश भी गलत है, राजस्थान भी गलत है। आपका राइट आंसर हो जाएगा D, sorry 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 B Karnataka, Karnataka आपका राइट हो जाएगा बच्चों, याद रखिएगा। चलिए आगे आते हैं, आगे था कि भारत के किस राज्य में सौर ऊर्जा का विकास सर्वाधिक संभावना है? सबको पता होगा जी राजस्थान। राजस्थान में सौर ऊर्जा का विकास सबसे ज़्यादा संभावना माना जाता है, यानी कि बच्चों अठारह का आपका जो राइट आंसर होगा option number C the right हो जाएगा, ठीक है। चलिए आगे देखो, उन्नीस में आपका कह रखा है कि निम्नलिखित में से कौन रोपण फसल का उदाहरण है? रोपण फसल का उदाहरण आपका कौन सा है बताइए। तो रोपण फसल का जो आपका उदाहरण होगा वो रबड़ भी होगा, चाय भी होगा, गन्ना भी होगा, यानी कि option number D is the right हो जाएगा बच्चों। तो आपको याद रखने की जरूरत है, अगर डी आप मारे होंगे तो आपको राइट मिलेगा, ठीक है ना, आपको नंबर पक्का मिल जाएगा। चलिए आगे देखो, आगे आपका क्या रखा है इसमें कि निम्नलिखित में से कौन सा दहनी फसल वायुमंडल नाइट्रोजन के स्तर, स्थिरीकरण नहीं करती है? तो बच्चों आपका राइट आंसर हो जाएगा राजमा। राजमा आपका सबसे ज़्यादा राइट हो जाएगा बच्चों, याद रखिएगा option number D is the right हो जाएगा। अगर डी मारे तो ठीक है, वरना आपका गलत हो जाएगा। चलिए आगे देखिए, इक्कीस में आपका कह रखा है कि भारत में बफर स्टॉक कौन बनाता है? तो भारत में जो बफर स्टॉक जो बनाता है वो आपका राइट आंसर हो जाएगा भारतीय खाद्य निगम, यानी कि आपका राइट आंसर हो जाएगा बच्चों option number A the right हो जाएगा, याद रखिएगा, ठीक है ना। चलो आगे देखो, आगे आपका क्या रखा है कि भारत लोहा इस्पात और भारत भारतीय लोहा और इस्पात कंपनी कहाँ स्थापित किया गया है? तो आपका राइट आंसर हो जाएगा बच्चों डी, बनरन बर्नरपुर में स्थापित किया गया। Option number D the right हो जाएगा बच्चों, याद रखिएगा। चलिए आगे देखिए, आपके अगला क्वेश्चन पूछा है कि मध्य रेलवे का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो आप अगर मुंबई मारे तो बिल्कुल सही मारे, वरना आपको सारा का सारा गलत हो जाएगा। ये भी गलत, ये भी गलत, ये भी गलत। मुंबई आपका राइट हो जाएगा बच्चों, option number B is the right, ठीक है। चलिए आगे देखो, आगे कहता है कि कौन सा राष्ट्रीय जलमार्ग इलाहाबाद को हल्दिया से जोड़ता है? तो आपका राइट आंसर हो जाएगा बच्चों option number A is the right, राष्ट्रीय जलमार्ग संख्या एक आपका राइट हो जाएगा, ठीक है ना। चलिए आगे आओ, आगे आपको कह रखा कि निम्नलिखित में से किस समुदाय ने ब्रुसेल्स में बहुत बहुमत का गठन किया? तो बच्चों आपको जो राइट हो जाएगा option number A the right हो जाएगा, फ्रेंच भाषी समुदाय। फ्रेंच भाषी समुदाय आपका राइट हो जाएगा। आपका ये मारे हैं तो बिल्कुल आपको मिलेगा तो मिलेगा एक नंबर, ठीक है। चलिए 26 में कहता है कि सरकार के उच्च और निम्न स्तरों के बीच में शक्तियों के विभाजन को कहा जाता है क्या? तो ऊर्ध्वाधर वितरण, यानी कि option number C the right हो जाएगा बच्चों, याद रखिएगा। सी मार के आए तो बिल्कुल आपको राइट मिलेगी तो मिलेगी। चलिए आगे देखिए 27 में आपका कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा नगर निगम का प्रमुख है? तो नगर निगम प्रमुख कौन से? तो महापौर आपका राइट हो जाएगा बच्चों, option number D the right. सारे बच्चे डी मारे हैं तो ठीक हो जाएगा, ठीक है ना, आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। सारे बच्चे डी मारे हैं तो बिल्कुल आपका राइट हो जाएगा, ठीक है। चलिए आगे आप अट्ठाईस में कहता है कि निम्नलिखित में से कौन सा विषय समवर्ती सूची में शामिल है? तो समवर्ती सूची में कौन सी शामिल है बच्चों? तो आपका जो राइट आंसर हो जाएगा वो शिक्षा, शिक्षा आपका राइट हो जाएगा, बिल्कुल आपका राइट शिक्षा हो जाएगा, option number D is the right बच्चों, ठीक है। चलिए आगे आओ, आगे आपका कह रखा है कि राष्ट्रवादियों और युवकों के सरकार के बीच कब समझौता हुआ, कब समझौता हुआ तो बताइए। तो बच्चों इसका जो राइट आंसर हो जाएगा उन्नीस सौ अंठानवे आपका बिल्कुल आपका राइट हो जाएगा, option number C the right हो जाएगा बच्चों, याद रखिएगा। चलिए आगे आते हैं, आगे आपका कहता है कि नेपाल के किस राजा ने प्रजातांत्रिक सॉरी नेपाल के किस राजा ने प्रजातांत्रिक शासन को स्वीकार करने से इनकार कर दिया? तो बच्चों इसका जो राइट आंसर हो जाएगा राजा ज्ञानेंद्र। राजा ज्ञानेंद्र जो था, ठीक है ना, वो प्रजातांत्रिक शासन को स्वीकार करने से इनकार कर दिया था, यानी कि option number C the right हो जाएगा बच्चों, बिल्कुल आपका राइट हो जाएगा, ठीक है ना। चलिए आगे देखो, आगे इकतीस में कहता है कि समकालीन विश्व में सरकार का सबसे लोकप्रिय रूप क्या है? तो बच्चों आपका जो राइट आंसर हो जाएगा वो ऑप्शन नंबर आपका क्या हो जाएगा, लोकतंत्र। लोकतंत्र बिल्कुल आपका राइट हो जाएगा बच्चों, याद रखिएगा option number D is the right हो जाएगा। ये आपका सैनिक शासन गलत हो जाएगा, ठीक ना, राजतंत्र भी गलत, अधिनायकवाद भी गलत हो जाएगा, सारा का सारा गलत होगा, बल्कि राइट जो हमारा वो ऑप्शन नंबर डी लोकतंत्र राइट हो जाएगा, ठीक है।
चलो आगे देखो, आगे आपको आ, आ, अगला आपका कहता है कि निम्नलिखित में से किस देश में एक दलीय प्रणाली है? तो बच्चों चीन है, चीन आपका राइट हो जाएगा, बिल्कुल चीन आपका हंड्रेड परसेंट राइट है बच्चों, याद रखिएगा। चीन में जो है ना वो एक दलीय प्रणाली है जी, याद रखिएगा। चलो आगे देखो, आगे कहता है कि निम्नलिखित में कौन सा खाता विशेष रूप से व्यापारियों के लिए है? तो आवर्ती जमा आपका बिल्कुल राइट हो जाएगा, option number D is the right हो जाएगा बच्चों, तैंतीस का याद रखिएगा। फटाफट देखते जाओ, मिला लो, थोड़ा सा कम समय लगेगा। मनरेगा कार्यक्रम की शुरुआत किस राज्य से हुई है? तो मनरेगा कार्यक्रम की जो शुरुआत हुआ था वो आंध्र प्रदेश से हुआ था बच्चों, याद रखिएगा। Option number D is the right हो जाएगा, बिल्कुल हंड्रेड परसेंट राइट आपका है, ठीक है ना, याद रखिएगा। चलो आगे देखो, पैंतीस में कहता है ना कि औद्योगिक उत्पादों की गुणवत्ता सुनिश्चित करने के लिए किस मानक चिन्ह का प्रयोग किया गया है? तो बच्चों राइट हो जाएगा I S I mark is the right, बिल्कुल आपका ये राइट हो जाएगा। अगर आपका आपका कृषि उत्पादकों की बात करती, कृषि उत्पादकों की बात करती बच्चों, तो आपका यहाँ पर होता एग मार्क, यानी कि ऑप्शन नंबर ए तब होता है। लेकिन ये औद्योगिक उत्पादकों की बात की रही है बच्चों, तो इसलिए आपका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा I S I mark. चलिए ठीक है, आगे देखो, आगे आपका कह रखा है ना कि राष्ट्रीय उपभोक्ता दिवस कब मनाया जाता है? तो सारे बच्चे गलत मार के आए होंगे, पक्का हंड्रेड परसेंट गलत मार के आए होंगे। देखिए पूछा क्या राष्ट्रीय उपभोक्ता दिवस, तो मैं आपको बिल्कुल यहाँ पर राइट हंड्रेड परसेंट बताता हूँ, चौबीस दिसंबर आपका राइट होगा। लेकिन आप सोच रहे होंगे कि पंद्रह मार्च होता है, बिल्कुल गलत आप सोच रहे हैं। पंद्रह मार्च जो होता है ना जी, वो विश्व उपभोक्ता अधिकार दिवस मनाया जाता है। ध्यान सुनना मेरी बातों को, पंद्रह मार्च को क्या मनाया जाता है, मैं यहाँ पर लिख दिया, आप देख सकते हैं। यहाँ पर लिखा हूँ विश्व उपभोक्ता अधिकार दिवस, लेकिन यहाँ पूछा है राष्ट्रीय उपभोक्ता दिवस पूछा है, समझिए विश्व उपभोक्ता अधिकार दिवस ही है पंद्रह मार्च, लेकिन राष्ट्रीय उपभोक्ता दिवस हमारे देश में मनाया जाता है कब, चौबीस दिसंबर को। इसलिए आपको सारे बच्चे जो बी मारे होंगे उसको बिल्कुल नंबर मिलेगा, बाकी पंद्रह मार्च वाले को सारे को गलत हो जाएगा। चलिए आगे आते हैं। आगे आपका कहता है सैंतीस में कि निर्यात संवर्धन क्षेत्र को निम्नलिखित में से किसमें बदल दिया गया है? तो बच्चों इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो सी आपका बिल्कुल राइट हो जाएगा, विशेष आर्थिक क्षेत्र में। चलिए आगे आओ, कहता है कि निम्नलिखित में से कौन सी बेरोजगारी कृषि क्षेत्र में पाई जाती है? तो बच्चों इसका जो राइट आंसर हो जाएगा option number A the right हो जाएगा, छिपी बेरोजगारी। छिपी बेरोजगारी बिल्कुल आपका राइट हो जाएगा, याद रखिएगा। आगे देखो, आगे आपका कहता है कि प्रधानमंत्री जो नरेंद्र मोदी ने है वो विमुद्रीकरण की घोषणा कब की थी? विमुद्रीकरण का मतलब होता है जी जो पैसे जो बंदी हुआ था ना उसमें, तो आपका राइट हो जाएगा आठ नवंबर, आठ नवंबर उन्नीस दो हज़ार सोलह को किया जाए जी। यानी कि आपका जो राइट आंसर होगा बिल्कुल आपका हंड्रेड परसेंट राइट होगा, option number A the right, आठ नवंबर दो हज़ार सोलह को, ठीक है ना। चलिए आगे हम आगे कहता है कि भारत में मौद्रिक नीति का निर्धारण कौन करता है? तो भारत में जो मौद्रिक नीति का जो निर्धारण करता है बच्चों वो भारतीय रिजर्व बैंक, एसबीआई नहीं बल्कि आरबीआई करता है, याद रखिएगा। Reserve bank of India, option number C the right हो जाएगा बच्चों, याद रखिएगा। चलो आगे हम इंदौर बंदरगाह कहाँ स्थित है? तो इंदौर बंदरगाह जो स्थित है बच्चों वो तमिलनाडु आपका राइट हो जाएगा, option number B the right, ठीक है ना। चलिए आगे आओ, आगे आपका कहता है कि कहलगांव तापीय विद्युत केंद्र किस जिले में स्थित है जी? तो बच्चों आपका जो राइट हो जाएगा ये भी भागलपुर आपका पूरे हंड्रेड परसेंट राइट होगा, option number A is the right. चलिए आगे और निम्नलिखित में से कौन प्राकृतिक आपदा नहीं है? तो आतंकवाद एक प्राकृतिक आपदा नहीं है, बाकी सुनामी, बाढ़, भूकंप प्राकृतिक आपदा है। तो नहीं पूछा तो बच्चों आपका सी बिल्कुल राइट हो जाएगी। चलो आगे देखो, कृषि कृष्णा राज सागर बांध किस नदी पर बना है बताइए बच्चों। तो आपका जो राइट आंसर हो जाएगा बच्चों option number C the right बिल्कुल राइट हो जाएगा, बिल्कुल राइट सी हो जाएगा, कावेरी नदी पर बनाया गया है, ठीक है ना। चलिए आगे देख लीजिए, भूकंप की लहरें कहाँ से उत्पन्न होती है? तो अधिक केंद्र से होती है। सारे का केंद्र मारे तो बिल्कुल गलत मारे हैं आप लोग, ठीक है ना। अधिक केंद्र ऑप्शन नंबर बीस द राइट बिल्कुल आपका राइट हो जाएगा, ठीक है ना। चलिए आगे देखिए, निम्नलिखित में से भूकंप तरंग मापना यंत्र कौन सा है? निम्नलिखित में से भूकंप तरंग को मापने वाला यंत्र का नाम क्या जी? तो सिस्मोग्राफ आपका राइट हो जाएगा, बिल्कुल आपका राइट हो जाएगा, option number B the right. Barometer गलत मारे हो मारे होंगे आप लोग, अगर मारे होंगे तो बिल्कुल गलत हो जाएगा आपको बैरोमीटर। आपका मेन राइट आंसर होगा सिस्मोग्राफ, आपको बिल्कुल ही राइट हो जाएगा, option number B the right. चलिए बच्चों तो आगे देखो, कृषि सुकाल होता है, कृषि सुकाल होता है तो जल के अभाव के कारण, बिल्कुल राइट हो जाएगा बच्चों, option number A is the right, जल के अभाव के कारण कृषि सुकाल होता है, ठीक है। चलिए अब अगर जितना मैं बता रहा हूँ अगर आपने उतना मारे हैं तो आपको बिल्कुल किसी प्रकार से परेशानियां नहीं होगी, आप टेंशन नहीं लीजिएगा, आपको नंबर फुल फुल पक्का मिल जाएगा। अगर आपने गलत बनाए हो तो आपको तो गलत मिलेगा, बस आपको मिला लेने की ज़रूरत है कि आपने कितना सही मारे कितना गलत। ये सेकेंड सेटिंग का है, ठीक है ना, कोई भी सेट का हो सबको सब मिलेगा, लेकिन क्वेश्चन आगे पीछे आपका रह सकता है, ठीक है। चलिए अड़तालीस का देख लीजिए, निम्नलिखित में से कौन सा क्षेत्र भूकंप या सुनामी से अधिक प्रभावित होता है? तो इसमें से सभी आपका राइट हो जाएगा बच्चों, ठीक है ना। आपका डी इज द राइट हो जाएगा, हंड्रेड परसेंट आपका डी राइट हो जाएगा, यानी कि वलित पर्वत के क्षेत्र का भी प्रभावित पड़ता है, भू भूमतलीय दरार के क्षेत्र में भी और महासागरीय गर्त में भी, यानी कि ऑप्शन में डी आपका बिल्कुल राइट हो जाएगा बच्चों, याद रखिएगा। आगे देखो, फ्रांसीसी क्रांति कब हुई थी? तो सत्रह सौ नवासी में, ये कौन भूलेगा यार, option number A the right बिल्कुल राइट हो जाएगा। चलिए आगे देखो, मेजनी का संबंध कार्बोनारी से बिल्कुल राइट हो जाएगा बच्चों, बी द राइट हो जाएगा। चलिए आगे देखो, आगे कहता है कि राष्ट्रीय आंदोलन का जिनेवा विश्वविद्यालय कहाँ स्थित है? तो बच्चों जर्मनी आपका राइट हो जाएगा, option number B is the right, याद रखिएगा। चलिए आगे देखिए कि केसु केसुत का संबंध किस देश से है? तो केसुत का जो संबंध है हंगरी देश से, यानी कि option number D the right हो जाएगा बच्चों, याद रखिएगा। चलो रूस में प्रतिनिधित्व रूस में प्रतिनिधियात्मक संस्था ड्यूमा का गठन कब हुआ था बच्चों? तो आपका राइट हो जाएगा 1905, बिल्कुल राइट हो जाएगा 1905 आपका हंड्रेड परसेंट राइट है बच्चों, याद रखिएगा। देखिए मैं मानता हूं कि आपका जो क्वेश्चन जो दिया इस वर्ष Bihar board में social science का, वो ज़्यादातर हमारा बुक से भी नहीं था, ठीक ना, ये हमारा एन सी बुक से भी नहीं था, मानते हैं मैं, ठीक है ना। आप लोग दुख होंगे, दुखी होंगे, क्योंकि इस बार जितना आप याद करके गए होंगे शायद ही आया होगा चार पाँच गो। हमको तो लगता है कि हमने देखो, मैं आपको मैं सच्ची बात बताता हूँ कि मैंने भी यूट्यूब पर बहुत ही अच्छा हैंड एक हज़ार ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन डाला था यार, उसमें से दस गो सिर्फ आया है, हमको ये लगता है सिर्फ दस गो, सॉरी सिर्फ दस ही गो आया है, कितने दस गो ही आया है। सोचने वाली बात है, हर साल वो सब पूछा जाता था, लेकिन इस वर्ष बीच में पूछा है, थोड़ा करंट अफेयर से पूछा है, ठीक है ना। तो आपको भी थोड़ा पढ़ने पर ध्यान देने की ज़रूरत था। आप कर ही भी क्या सकते हो, जब चिड़िया चुग गई खेत में, तो कोई बात नहीं, जितना सही है उसी में खुश रहो। अभी भी आपका दो रिजल्ट, अभी भी दो एग्जाम बाकी है, जो आज इंग्लिश का हो रहा होगा, ठीक है ना। तो चलो कोई दिक्कत नहीं है, चलते हैं आगे, ठीक है। चलो देखो, कहता है ना कि किस संधि के तहत रूस प्रथम विश्वविद्यालय से सॉरी सॉरी गलती बोल दिए, किस संधि के तहत रूस प्रथम विश्व युद्ध से बाहर हो गया था, बताइए। तो बच्चों आपका जो बिल्कुल राइट हो जाएगा वर्साई की संधि आपका बिल्कुल राइट हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। चलो आगे आओ, वैज्ञानिक समाजवाद के जनक किसे कहते हैं? कार्ल मार्क्स को बच्चा बच्चा पता होगा यार, जो पढ़ा होगा कार्ल मार्क्स को पता है। चलिए ठीक है, ऑप्शन नंबर सी the right हो जाएगा बच्चों। छप्पन में कहता है कि निम्नलिखित में से क्या, ठीक है ना, पोट्सडम की घोषणा का उद्देश्य था। तो आपका जो राइट हो जाएगा बच्चों, आपका ऑप्शन नंबर बीस द राइट, अमेरिका का आत्मसमर्पण आपका बिल्कुल राइट हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बीस द राइट, याद रखिएगा। चलिए, निम्नलिखित में से कौन भारतीय राष्ट्रीय कंपनी है? भारतीय राष्ट्रीय कंपनी बोला है बच्चों, भारतीय बोला है, खाली बहुराष्ट्रीय कंपनी नहीं बोला है जो नोकिया सैमसंग मार दीजिएगा, भारतीय बोला यानी कि भारत के राष्ट्र बहुराष्ट्रीय कंपनी। तो आपका जो राइट हो जाएगा बिल्कुल option number C the right हो जाएगा, इन्फोसिस आपका राइट हो जाएगा, ठीक है ना। बहुत सारे फोर्ड मोटर्स भी मारे होंगे, लेकिन भाई आपको चल के बता दूं कि फोर्ड टाटा आपका भलो राइट हो जाता, टाटा अगर देता नहीं तो आपका ये हो सकता था, लेकिन यहाँ पर मोटर्स दे दिया इसलिए आपका ये गलत हो जाएगा, ठीक है ना। तो आपका यहाँ बिल्कुल जो राइट हो जाएगा बच्चों इन्फोसिस आपका बिल्कुल हंड्रेड परसेंट राइट हो जाएगा, ठीक है। चलिए आगे देखो, आगे कहता है कि प्रत्यक्ष विदेशी निवेश का सर्वाधिक लाभ किस क्षेत्र को मिला है? तो बच्चों बिल्कुल राइट हो जाएगा ऑप्शन नंबर बीस द राइट, औद्योगिक क्षेत्र को मिला है, ठीक है ना। कोई दिक्कत नहीं, बस दिक्कत यही होगा कि गलत आपको जा रहा होगा तो आपको बड़ा खराब लग रहा होगा, लेकिन क्या करोगे बताओ, मिलाना भी तो बहुत जरूरी है ना। कहता है वैश्वीकरण का नकारात्मक प्रभाव निम्नलिखित में से किस क्षेत्र को देखा गया? तो आपका जो राइट हो जाएगा बच्चों रोजगार आपका हंड्रेड परसेंट राइट होगा। बहुत सारे मारे होंगे बच्चे, ठीक है ना, कृषि एवं ग्रामीण, जो कि बिल्कुल गलत होगा, याद रखिएगा। आपका रोजगार बिल्कुल ही हंड्रेड परसेंट राइट हो जाएगा, याद रखिएगा। चलिए आगे आओ, साठवां देख लो। साठ में कहता है कि गरीबी रेखा निर्धारित हेतु ग्रामीण ग्रामीण क्षेत्रों के लिए प्रति व्यक्ति आय प्रति प्रति व्यक्ति प्रतिदिन न्यूनतम कितनी कैलोरी निर्धारित की गई है? तो बच्चों आपका जो राइट होगा बिल्कुल चौबीस सौ कैलोरी आपका हंड्रेड परसेंट राइट हो जाएगा, याद रखिएगा ऑप्शन नंबर सी, ठीक है ना। चलो आगे देखो, निम्नलिखित में से कौन सी कृषि आधारित उद्योग नहीं है? तो बच्चों इसका जो राइट आंसर होगा वो सीमेंट। सीमेंट उद्योग जो है वो कृषि आधारित नहीं है, बल्कि ये क्या है, औद्योगिक है, यानी कि उद्योग पर आधारित है ना, याद रखिएगा। ये आपका सी बिल्कुल राइट हो जाएगा बच्चों।
ये कृषि नहीं है, बल्कि चीनी, चमड़ा, वस्त्र, ये सब आपका कृषि से संबंधित है। चलिए आगे आ जाओ। कहता है कि poverty and and British rule in India नामक पुस्तक किसने लिखी? तो बच्चा बिल्कुल hundred percent right, option number B the right, Dada Bhai Naoroji ने लिखी थी। ठीक है, चलिए आगे आओ। आगे देखो तिरसठ में कहता है कि निम्नलिखित में से किस विधि के अंतर्गत उत्पादित अंतिम वस्तुओं के मूल्य को जोड़कर राष्ट्रीय आय की गणना की जाती है? तो बच्चे इसका बिल्कुल राइट हो जाएगा व्यय व्याधि, व्यय विधि आपका बिल्कुल राइट हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। चलिए आगे देखिए, आगे कहता है कि क्षेत्र ग्रामीण बैंक की स्थापना कब हुई थी? तो 1975 आपका राइट हो जाएगा बच्चों, option number A is the right, clear. चलिए आगे देखिए, 1921 में सरकार द्वारा गठित स्वरा-, राज्य स्वराज आयोग के अध्यक्ष कौन थे? तो बच्चों इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो option number A is the right हो जाएगा, इब्राहिम रहीमतुल्ला आपका option number A is the right. चलिए ठीक है, आगे देखते जाओ, सारे बच्चे देखेंगे, ध्यान से देखेंगे। भारत में प्रथम औद्योगिक नीति की घोषणा कब की गई थी बच्चों? तो 1948 आपका बिल्कुल राइट हो जाएगा, हमारे देश के आज़ाद होने के बाद एक साल, ठीक है ना, option number A is the right. चलिए आगे कहता है कि उन्नीस सौ उनतीस की आर्थिक मंदी का सबसे बुरा असर किस देश से पड़ा था? तो अमेरिका पर। अमेरिका आपका बेस्ट आंसर हो जाएगा, हंड्रेड परसेंट राइट हो जाएगा। बहुत सारे बच्चे से मैंने पूछा हूँ कोचिंग में तो ग्रेट ब्रिटेन मिला, जहाँ की मैंने बताया था कि अमेरिका ही होगा, पर क्या करोगे, दिमाग भी खोने के घूम जाता है। कहता है आगे कि अड़सठ में कि युद्धोत्तर पुनर्निमाण के लिए पैसे का इंतजाम करने हेतु किन संस्था का गठन किया गया? तो विश्व बैंक नहीं होगा बच्चों, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष आपका बिल्कुल राइट होगा, ऑप्शन नंबर ए, ठीक है ना, ये सबका गलत हो जाएगा, याद रखिएगा। ए आपका बिल्कुल राइट हो जाएगा, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष, ठीक है। चलो आगे कहता है कि यूरोप आर्थिक संघ की मुद्रा क्या है? तो यूरो, यूरोप में मुद्रा का चलता है यूरो, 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 यानी कि option number D is the right हो जाएगा बच्चों, याद रखिएगा। न्यू इंडिया समाचार पत्र को किसने शुरू किया था बच्चों? तो जो आपका जो राइट हो जाएगा बिल्कुल हंड्रेड परसेंट एनी बेसेंट आपका राइट हो जाएगा, option number B is the right हो जाएगा बच्चों, याद रखिएगा। चलो आगे देखो, आगे आपका कहता है कि बीना कांग्रेस का मुख्य उद्देश्य क्या है? तो बीना कांग्रेस का मुख्य उद्देश्य था लोकतंत्रों को पुनः स्थापित करना, ऑप्शन नंबर बी द बिल्कुल राइट हो जाएगा बच्चों, याद रखिएगा। चलो सिकंदर कहाँ का निवासी था बच्चों? तो यूनान, आपका option number C the right हो जाएगा, याद रखिएगा। आगे देखो, निम्नलिखित में से कौन सा राष्ट्रीय दल नहीं है बच्चों? देखिए बहुत बच्चे इसमें कंफ्यूजन किए हैं, निम्नलिखित में से कौन राष्ट्रीय राजनीतिक दल नहीं है, नहीं पूछा है जी, तो आपका राइट आंसर हो जाएगा और समाजवादी पार्टी बिल्कुल हंड्रेड परसेंट आपका राइट हो जाएगा। इसे घोषणा कर दी गई है राष्ट्रीय राजनीतिक दल के अंतर्गत, इसे पहले ही नहीं था लेकिन अब इसे रख दिया गया है। लेकिन समाजवाद पार्टी अभी भी राष्ट्रीय राजनीतिक दल नहीं है। बाकी भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी और भारतीय जनता पार्टी और कांग्रेस ये सब के सब आपका समाजवाद पार्टी के अंतर्गत आता है। एगो लोक शक्ति समाजवादी होता है, वो भी एक प्रकार का आपका राष्ट्रीय राजनीतिक दल नहीं है, ठीक है ना। तो सारे बच्चे सी मारे तो बिल्कुल बिल्कुल आपका राइट होगा, आंसर नंबर पूरा मिलेगा, ठीक है, एक नंबर पूरा कटेगा ही नहीं सकता है, सोचने वाली बात है। देखिए आगे, आज़ादी के समय से किस देश में सरकार का लोकतांत्रिक स्वरूप रहा? तो भारत।
भारत आपका बिल्कुल राइट हो जाएगा बच्चों, याद रखना हमारा ही देश डी डी इज़ द बिल्कुल राइट। चलिए पचहत्तर में कहता है कि निम्नलिखित में से किसने कहा कि धर्म को कभी भी राजनीतिक से अलग नहीं किया जा सकता है? तो बच्चों ये महात्मा गांधी ने कहा था, बिल्कुल आपका बी इज़ द राइट हो जाएगा, याद रखिएगा। चलिए देखिए आगे कहता है ताड़ी विद्रोह आंदोलन किस राज्य से शुरू हुई? तो आंध्र प्रदेश बिल्कुल राइट, आप भी मारे होंगे, आपका सी एकदम बिल्कुल राइट हो जाएगा। चलिए सतहत्तर में कहता है कि साइकिल किस राजनीतिक दल का चुनाव चिन्ह है? तो सबको पता है समाजवादी पार्टी, समाजवादी पार्टी आपका बिल्कुल राइट हो जाएगा बच्चों, option number D is the right. और ये जो होता है बहुजन पार्टी वो आपका किसका हो जाता है? हाथी का हो जाता है ना, याद रखिएगा। तो आपका यहाँ पर राइट आंसर कौन सा होगा बच्चों? B is the right, cycle छाप। आगे कहता है कि संविधान का अनुच्छेद चालीस किससे संबंधित है? तो बच्चों जो संविधान में जो अनुच्छेद चालीस है वो आपका जो राइट आंसर मैं पहले बता देता हूँ कि आपको ए राइट बिल्कुल हो जाएगा, समानता का अधिकार से संबंधित है। देखिए अनुच्छेद जो चालीस है हमारे संविधान में वो उसमें क्या क्या अधिकार मैं आपको बताता हूँ। पहला तो समानता का अधिकार, दूसरा स्वतंत्रता का अधिकार, शोषण के विरुद्ध का अधिकार, धर्म का अधिकार, संस्कृत का अधिकार, शिक्षा का अधिकार, स्वतंत्रता का अधिकार और संपत्ति का अधिकार, ये सब के सब चालीस के अनुच्छेद में रखा गया है, मैं आपको बता दे रहा हूँ, ठीक है ना। तो इसलिए आपका जो राइट आंसर हो जाएगा बच्चों ऑप्शन नंबर ए द बिल्कुल राइट हो जाएगा। चलो आगे देखो, आगे कहता है सेवेंटी नाइन में वेस्ट इंडीज में संघ की स्थापना कब की गई? तो बच्चों इसको जो राइट हो जाएगा बिल्कुल आपका उन्नीस सौ, ठीक है ना, अंठानवे आपका, सॉरी अंठावन बिल्कुल आपका राइट हो जाएगा बच्चों, ऑप्शन नंबर ठीक है ना ए इज़ द बिल्कुल राइट। ये तीन जनवरी को, पूरा डेट इसका है तीन जनवरी, ठीक है ना, तीन जनवरी को, तीन जनवरी उन्नीस सौ अंठावन को इसकी स्थापना की गई थी वेस्ट इंडीज में, ठीक है ना, याद रखिएगा संघ की स्थापना। लास्ट क्वेश्चन बच्चों देख देख लीजिए, निम्नलिखित में से कौन संघों के एक साथ आने का उदाहरण नहीं है? तो बच्चों इसका जो राइट आंसर हो जाएगा बच्चों वो बिल्कुल ही कौन सा होगा बता सकते हैं सारे कोई बच्चे? देखिए निम्नलिखित में से कौन संघों के एक साथ आने का उदाहरण नहीं है? तो बच्चों इसका जो राइट आंसर हो जाएगा बिल्कुल आपका संयुक्त राज्य अमेरिका आपका राइट आंसर हो जाएगा, याद रखिएगा, option number B is the right हो जाएगा, ठीक है ना। तो इस तरह से बच्चों मैंने आपका पूरा अस्सी में अस्सी परसेंट मैंने राइट बताया आपको, ठीक है ना, ठीक है ना, तो याद रखिएगा, ठीक है ना, इसको याद रखने की ज़रूरत है आपको, ठीक है। चलिए अगर इसको आपको, अगर आपको कोई डाउट लगता है तो इस पर आप कमेंट कर सकते हैं अस्सी का, मैं आपको कमेंट का जरूर रिप्लाई दूंगा, आपको कमेंट करके बताना है कि मैंने सही बताया कि गलत बताया, ठीक है ना। अस्सी का आपको देखने की ज़रूरत है, मैं कहूँगा कि मैं गलत भी बता सकता हूँ आपको इसमें, क्योंकि मैं आपको देखना चाहता हूँ कि आप हम मेरे वीडियो में, मेरे वीडियो पर आवाज़ उठाते हैं कि नहीं, ठीक है ना। अगर संयुक्त राज्य अमेरिका तो यस भेजना, अगर नहीं है तो कौन है वो भेजना, ये क्वेश्चन मैं आपके लिए छोड़ रहा हूँ, ठीक है ना। मैं गलत बताऊँ कि सही बताऊँ आपको ये बताना पड़ेगा, बाकी सब सही बताया हूँ, हंड्रेड परसेंट समझ ही रहे होंगे आप लोग, ठीक है ना। तो चलिए इस तरह से मैंने आपका टोटल अस्सी हंड्रेड परसेंट का आपका मैंने राइट बताया हूँ, जिसमें से एक मैं आपके लिए बता रहा हूँ, ठीक है। तो आपको देखने की जरूरत है कितनी सही गया कितना गलत किया गया, और कमेंट्स करके हमें ज़रूर बताएं, ठीक है। तो इस तरह से मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए ओके गुड बाय।